गुड इवनिंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे जो आपकी पोएट्री में ग्यारहवीं पोएम चल रही फॉर Anne Gregory के। आज हम लोग शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे और इसके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे। प्यारे बच्चे, इस पोएम में जितने भी आपके short answer type question, long answer type question दिए हुए हैं, आज हम लोग सभी के उत्तर देखेंगे। और इसके पहले इस पोएम का हमने हिंदी एक्सप्लेनेशन में हिंदी व्याख्या करा चुके हैं, इसका स्टैंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर करा चुके हैं, इसकी सेंट्रल आइडिया करा चुके हैं और अभी तक प्यारे बच्चे आपका प्रोज का 10 चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं और पोएट्री वाले सेक्शन में आपकी 10 पोएम पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। ये आपकी ग्यारहवीं और अंतिम पोएम चल रही है और आपके सप्लीमेंट्री रीडर में 10 चैप्टर थे, सभी दसों चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। यदि इसमें से आपका कुछ भी छोटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP Board Class-10 English Hindi syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है। उसमें सारी क्लासें अप्रैल से अब तक जितनी क्लासें चली हुई हैं सारी क्लासें शेड्यूल वाइज लगी हुई है, तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चे हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं इसके शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के साथ में। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन दिया हुआ, तो जल्दी से पहले शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर इसके बाद लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे। प्यारे बच्चे पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। और पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 की हर एक बच्चे तो वीडियो को शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चे आपकी जिम्मेदारी है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, between whom does the conversation in the poem take place, means प्रस्तुत कविता में किनके मध्य वार्तालाप होता है। तो प्यारे बच्चे इसका फिर से मतलब देखना, बिटवीन हुम मीन्स किनके मध्य में, डज the conversation means वार्तालाप होती है, इन दी पोएम मीन्स इस कविता में, टेक प्लेस मीन्स हुआ है, इस कविता में किसके किसके बीच में वार्तालाप हुआ है मीन्स कन्वर्सेशन हुआ है। तो प्यारे बच्चे एक तो है Anne Gregory मीन्स जो है एक जो है, अ, मैन के बीच में और एक वुमेन के बीच में कन्वर्सेशन, एक यंग मैन और एक यंग वुमेन के बीच में कन्वर्सेशन हुआ है, तो ये दो के बीच में कन्वर्सेशन हुआ है। और यंग वुमेन के स्थान पे तो जो है Anne Gregory है, मीन्स जो जिनके नाम पे चैप्टर है फॉर Anne Gregory, जो है ये यंग वुमेन के स्थान पे तो Anne Gregory है, लेकिन यंग मैन वाला क्लियर नहीं है, वह नौजवान व्यक्ति क्या कौन है जिससे वार्तालाप होती है, कन्वर्सेशन होती है। प्यारे बच्चे ये बातें क्लियर नहीं हो पाती वो है, वो जो है राइटर भी हो सकता है, कोई अन्य भी हो सकता है, Anne Gregory के प्रेमी भी हो सकते हैं, लवर भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, वो क्लियर नहीं था। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं जो है पहले क्वेश्चन का उत्तर किस प्रकार से लिखेंगे। यहाँ पर देखिए आपका लिखे हुए हैं first flight poetry poem number 11 for Anne Gregory Class-10 UP Board English short एवं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। और उसके बाद यूट्यूब हो गया आपका DiamondAcademyClasses, आपके चैनल का नाम हो गया DiamondAcademyClasses। तो प्यारे बच्चे अब देखिए यहाँ पर आपका जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पहले लिखा गया है, इसे लिखा नहीं गया, हमने लिखा हुआ है, ठीक है, बहुत ही मेहनत करके लिखे हुए हैं। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर देखिए आपका पहले शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन लिखे हुए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पहला क्वेश्चन जो अभी हमने आपको बताया वही यहाँ पर लिखे हुए हैं, between whom does the conversation in the poem take place, means किनके किनके मध्य में वार्तालाप हुई थी, मींस कन्वर्सेशन इसमें हुआ है इस कविता में। तो प्यारे बच्चे क्या हो जाएगा इसका उत्तर क्या हो जाएगा, This poem is a conversation, यह कविता एक कन्वर्सेशन है, मीन्स वार्तालाप है, बिटवीन अ यंग मैन, एक नौजवान व्यक्ति के बीच में, एंड अ यंग वुमेन, और एक नौजवान स्त्री के बीच में कन्वर्सेशन है। और नौजवान स्त्री के ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है Anne Gregory. हमने क्या लिखा हुआ है? Anne Gregory, मीन्स नौजवान जो स्त्री है वह कौन है? Anne Gregory है। लेकिन यंग मैन क्लियर नहीं है कि वह नौजवान व्यक्ति कौन है, ऐसा कुछ भी क्लियर नहीं है, क्योंकि पोएम में जो है विलियम बटलर यीट्स ने इसको क्लियर नहीं किया है। ये young man William Butler Yeats भी हो सकते हैं, मीन्स इसके पोएट भी हो सकते हैं, कोई जो है Anne Gregory का प्रेमी भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, मीन्स वह निश्चित नहीं है। तो प्यारे बच्चे इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सीधे सटीक उत्तर हो जाएगा। This poem is a conversation between a young man and a young woman Anne Gregory. Anne Gregory को आप यंग वुमेन में लिखाओ, दिखाओगे इस तरह से। तो प्यारे बच्चे ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर पहले का एकदम सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या है आपका। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका क्वेश्चन नंबर दो लिखा गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर दो क्या दिए हुए हैं, Why do you young man means क्यों नौजवान व्यक्ति लव एनी मीन्स एनी से प्रेम करता है, फॉर हर हेयर मीन्स उसके बालों से, not for herself alone means न कि उसके स्वयं के लिए। मीन्स जो है जो जो यंग मैन है, जो नौजवान व्यक्ति है, वह एनी के बालों से क्यों प्रेम करता है और उससे स्वयं से मीन्स उसके गुणों से क्यों अकेले नहीं प्रेम करता है, उसके बालों से भी क्यों प्रेम करता है, ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर दो में पूछ रहे हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर देख लेते हैं। अब इसका उत्तर वह क्या होगा, वो एनी एन जो है इतना सुंदर थी, Anne Gregory इतना सुंदर थी, तो भैया एक बार अगर कोनो सुंदर है तो ध्यान तो उसकी सुंदरता पे जाएगा ही ना। पहले तो क्वालिटियां देखने नहीं लगेंगे कि उसके कितने अंदर जो उसके अंदर गुण है, इस क्वालिटीज है, तो एक बार सुंदरता पे जाएगा, दिमाग जाएगा ना, तो वैसे दिमाग चला गया था उस यंग मैन का चला गया था। इतना उसका बाल बढ़िया था, उसका चेहरा थोड़ा इतना अच्छा था भैया कि बहुत ही सुंदर थी, तो इसलिए ध्यान चला गया था। तो जल्दी से अब हम लोग इसका उत्तर देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए पहले आपका क्वेश्चन नंबर दो लिखे हुए हैं, Why do young man love love Anne for her hair not for herself alone means उस नौजवान व्यक्ति ने जो है इनके बालों से क्यों प्रेम किया, न कि उससे स्वयं से केवल, स्वयं से उससे केवल नहीं प्रेम किया, उसके बालों से भी वह प्रेम किया, ऐसा क्यों? तो प्यारे बच्चे इसका उत्तर देखना, एकदम सटीक उत्तर लिखे हुए हैं। Anne Gregory is so beautiful, Anne Gregory बहुत ही सुंदर थी, that no man is capable, कोई भी व्यक्ति जो है कैपेबल नहीं था, योग्य नहीं था, ऑफ इग्नोरिंग मीन्स ध्यान न देने से, हर एक्सटर्नल ब्यूटी मीन्स उनके बाह्य जो है सुंदरता को, मीन्स कोई भी व्यक्ति उनके बाह्य सुंदरता को इग्नोर नहीं कर सकता था। मीन्स इतनी सुंदर थी, इतना सुंदर थी कि कोई भी उनके जो है बाह्य सुंदरता को इग्नोर नहीं कर सकता था।
And looking inside her real nature, और उस उनके जो है रियल नेचर उनका क्या है उसको नहीं देख सकता था। तो भैया जो है कहते हैं ना, जो चीजियां बहरे दिखती है वही तो बिकती है, तो वही वही बात है। शारीरिक सुंदरता अगर है तो भैया एक बार जब कोई देखेगा तो एक बार सम्मोहित हो ही जाएगा ना। अब दोबारा जब उसके साथ में रहेंगे तब उसका नेचर वोचर देखेंगे ना, कैसा नेचर है नहीं है। अगर नेचर बढ़िया होगा तो आगे साथ चल जाएगा, और नहीं नेचर बढ़िया है तो फिर समझो दिक्कत ही है। तो वही बात यहाँ पर भी है। Anne Gregory इतना सुंदर थी कि जो है वह उसकी सुंदरता को इग्नोर नहीं कर सकता था, इसलिए जो है वह उनके बालों से प्रेम कर रहा था, न कि उनसे स्वयं से पूरी तरह से प्रेम नहीं करता था। तो प्यारे बच्चे आगे है, this is why, इसी कारण से यंग मैन लव मीन्स वह नौजवान व्यक्ति प्रेम करता था, Anne for her hair, Anne को उनके बालों के लिए, not for her herself alone, न कि उनके स्वयं के लिए। तो यहाँ पर होगा एंड not for है प्यारे बच्चे, यहाँ फॉर जो हमने लिख दिए हुए फॉर के पहले आप नॉट लगाओगे, and not for herself alone हो जाएगा। तो सिंपल से क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर हो गया, Anne Gregory is so beautiful that no man is capable of ignoring her external beauty and looking inside her real nature. This is why young man love Anne for her hair, not for not for herself alone. तो प्यारे बच्चे यहाँ पर not for लिखोगे, not for herself alone. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर दो का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया, एकदम बेहतरीन सा उत्तर था। तो अब चलते हैं प्यारे बच्चे क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका तीन क्या कहता है। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका क्वेश्चन नंबर तीन दिए हुए हैं, what are the Annie's views on external beauty, means Annie के बाह्य सुंदरता के प्रति विचार क्या है। Means what are Annie's view means Annie के विचार क्या है ऑन एक्सटर्नल ब्यूटी मीन्स बाह्य सुंदरता पे, मीन्स एनी के जो है बाह्य सुंदरता पे क्या विचार है। अब उसके क्या विचार हैं, मीन्स जो है उसके क्या विचार थे कि उसके लिए बाह्य सुंदरता का कोई मतलब नहीं था ना, यही था ना। तो जल्दी से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर क्या होगा। यहाँ पर देखिए बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर तीन लिखे हुए हैं, what are Annie's views on external beauty, means Annie के व्यूज क्या थे, विचार क्या थे ऑन एक्सटर्नल ब्यूटी मींस बाह्य सुंदरता के बारे में। तो भैया एनी के विचार क्या थे जो है बाह्य सुंदरता के बारे में, जरा उसका उत्तर देख लेते हैं। Annie does not believe in external beauty means Annie जो है बाह्य सुंदरता पर विश्वास नहीं करती है, and wants to be loved, और चाहती है उसे प्रेम किया जाए, फॉर हर सेल्फ मीन्स जैसे वह है वह चाहती है उसी के आधार पे उसे प्रेम किया जाए, अर्थात वह चाहती है कि उसके गुणों के आधार पे उसे क्या किया जाए, प्रेम किया जाए, न कि उसके बाह्य सुंदरता के आधार पे प्रेम किया जाए। सी थिंक्स, वह विचार करती है दैट एक्सटर्नल ब्यूटी, जो बाह्य सुंदरता है, is not important, यह महत्वपूर्ण नहीं होता है, उसके अकॉर्डिंग बाह्य सुंदरता महत्वपूर्ण नहीं होता है, एंड it is changeable, और यह कैसा है, परिवर्तनशील है। तो बहुत ही सही बात कही हुई है कि भैया बाह्य सुंदरता तो परिवर्तनशील है ना, चार दिन की चांदनी फिर उसके बाद अंधेरी रात वाली कहानी होगी, ठीक है। जैसे जो है आपका पंद्रह साल से लेकर के तीस साल तक तो आप देखने में बहुत ही सुंदर लगोगे, लेकिन फिर आपकी सुंदरता क्या होने लगेगी, डीके होने लगेगी। तो भैया जो उस आधार पे, आपके चेहरे के आधार पे प्रेम किया होगा तो बताओ पूरी जिंदगी साथ निभा पाएगा कि नहीं निभा पाएगा? नहीं निभा पाएगा ना। तो इसलिए जो है सबसे बड़ी बात होती है आंतरिक सुंदरता होना चाहिए, मीन्स उसका बो, बोलना, उठना, बैठना, रहन सहन, उसके क्वालिटीज, इन सारी चीजों पे ध्यान देना चाहिए। हालांकि आजकल तो ऐसे होता है पहली नजर के प्यार हो जाता है, और ससुरा पहली नजर के प्यार में केवल चेहरा ही दिखता है, उसके अंदर कोनो गुण क्वालिटी नहीं दिखते हैं, केवल चेहरा दिखेगा, चेहरा अच्छा है तो भैया बहुत ही सुंदर लड़की है, ठीक है। तो अब जो है आई, और ऐसा जो है पहली नजर वाला प्यार जाकर के दो साल बाद डिवोर्स में जो है बदल जाता है। डिवोर्स तुरंत ही होता है दो साल बाद, क्योंकि जब साथ में रहते रहते हैं ना तब उसकी असलियत पता चलती है कि चेहरे के अंदर क्या है, ठीक है। तो इसलिए भैया जो है बच के रहना, इन सुंदरता सुंदर चीजों से बच के रहना, बाकी आगे कुछ नहीं करेंगे कहेंगे। तो प्यारे बच्चे ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन का उत्तर हो गया। फिर से एक बार देखना क्वेश्चन नंबर तीन का क्या उत्तर दिए हुए हैं। Anne does not believe in external beauty and wants to be loved for herself. She thinks that external beauty is not important and it is changeable. तो प्यारे बच्चे ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन का एकदम सटीक सा उत्तर हो गया, एकदम बेहतरीन और सटीक सा उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ेंगे, और क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-10 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर और कर देंगे। प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है। चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर चार की तरफ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार देखिए प्यारे बच्चे, यहाँ पर आपका दिया हुआ है why is the youth means वह क्यों युवा, इन डिस्पेयर मीन्स निराश था, इन दी पोएम मीन्स कविता में, for Anne Gregory, Anne Gregory कविता में वह युवा निराश क्यों था। तो प्यारे बच्चे यही सीधे सटीक सा पूछे हुए हैं, why is the youth in despair means वह यूथ डिस्पेयर में क्यों था, निराश क्यों था, in the poem for Anne Gregory, Anne Gregory कविता में। तो भैया क्यों निराश था वह व्यक्ति जो है, वह युवा निराश क्यों था? क्योंकि वह प्रेम से संतुष्ट नहीं था ना, इसीलिए तो निराश था। तो इसलिए चौथे क्वेश्चन का जल्दी से हम लोग उत्तर देखते हैं, चौथे क्वेश्चन का उत्तर क्या होगा। फोर्थ क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चे, यहाँ पर लिखे हुए हैं why is the youth in despair means youth क्यों डिस्पेयर में था, in the poem for Anne Gregory, Anne Gregory कविता में यूथ क्यों डिस्पेयर था मींस निराश क्यों था। तो प्यारे बच्चे इसका उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से देखना, the young man or youth means वह नौजवान व्यक्ति, आर यूथ मींस युवा, is in despair means despair में है, मींस निराशा में है, इन दी पोएम मींस इस कविता, for Anne Gregory, Anne Gregory के Anne Gregory कविता में वह निराशा में है, उदास है, because क्योंकि ही इज डिसअपॉइंटेड, वह असंतुष्ट है, इन लव मींस प्रेम में, प्रेम में वह असंतुष्ट है, इसलिए क्या है, निराश है, उदास है। तो भैया क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर सीधे सटीक से क्या हो गया, The young man or youth is in despair in the poem for Anne Gregory because he is disappointed in love, क्योंकि वह प्रेम में क्या है, असंतुष्ट है, खुश नहीं है। तो अगर ऐसा बात होती है, प्रेम में खुश नहीं हुआ जाता है, तो समझो युवा क्या हो जाएगा, दुखी हो जाएगा, निराश हो जाएगा, उदास हो जाएगा।
अब उम्मीद करते हैं आप बात को समझ लिए होंगे, समझ लिए होंगे तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, पांचवें क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका पांचवा और last answer type, last question है, आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है, पांचवा और लास्ट क्वेश्चन है। देखिए क्या दिए हुए हैं, What did the religious man tell about the poet? About the poet नहीं होगा प्यारे बच्चे, अबाउट दी जो है, अबाउट दी पोएट नहीं, about God's love for man means ईश्वर का प्रेम, जो ईश्वर का प्रेम व्यक्तियों के लिए क्या है वो होना चाहिए। यहाँ पर पोएट के बारे में उस रिलीजियस मैन ने नहीं कहा हुआ था, ईश्वर के प्रेम के बारे में कहा हुआ था। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर जो है थोड़ा सा मिस्टेक इन्होंने क्वेश्चन लिखने में किए हुए हैं कि what did the religious man tell about the poet नहीं होगा, कवि के बारे में उसने रिलीजियस मैन ने नहीं बताया था, उसने ईश्वर के प्रेम के बारे में बताया हुआ था। तो यहाँ पर होगा गॉड्स लव फॉर मैन होना चाहिए, पोएट के स्थान पे गॉड्स लव फॉर मैन होना चाहिए। तो प्यारे बच्चे उस धार्मिक व्यक्ति ने ईश्वर के प्रेम के बारे में क्या बताया था? तो ईश्वर के प्रेम के बारे में उसने क्या बताया था कि केवल भगवान एक ऐसे इंसान होते हैं, इंसान तो नहीं है, केवल भगवान भगवान ऐसे होते हैं जो इंसान को उसके गुणों से प्रेम करते हैं, न कि उसके शारीरिक वेशभूषा मीन्स उसके रंग, न तो शारीरिक वेशभूषा, न तो उसके सुनहरे बालों से, ऐसा जो है ईश्वर प्रेम नहीं करेंगे, वो आपके क्वालिटीज से प्रेम करते हैं, केवल ईश्वर ही एक ऐसा है। तो प्यारे बच्चे यही उसने बताया हुआ था। तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका क्वेश्चन नंबर पांच लिखे हुए हैं, what did the religious man tell about the poet नहीं होगा। यहाँ पर देखिए हमने करेक्शन कर दिए हुए हैं, God's love for man means ईश्वर का जो मनुष्यों के प्रति प्रेम है उसके बारे में उस रिलीजियस मैन ने, उस धार्मिक व्यक्ति ने क्या बताया हुआ था। तो भैया इसका उत्तर देखते हैं। द रिलीजियस मैन टोल्ड, यहाँ पर होगा the religious man has told होगा, यहाँ आप थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, the religious man has told होगा, तो religious man has told the poet means कवि को बताया, that he has found a religious text, कि उसने एक धार्मिक पुस्तक पाया, अकॉर्डिंग टू दैट उसके अनुसार गॉड्स लव्स अ पर्सन, ईश्वर एक व्यक्ति से प्रेम करते हैं, not for his her physical qualities, उसकी शारीरिक सुंदरता से ईश्वर प्रेम नहीं करते हैं, ही लव्स वह प्रेम करते हैं human for their inner qualities, means मनुष्यों को उनकी आंतरिक सुंदरता के आधार पर ईश्वर क्या करते हैं, प्रेम करते हैं। उस पुस्तक में यह बात बयां की गई थी। इसे किसने बताया, उस रिलीजियस मैन ने बताया, उस धार्मिक व्यक्ति ने बताया। तो प्यारे बच्चे जो है सीधे सटीक सा उत्तर क्या हो जाएगा, the religious man told the poet that he he has, the religious man has told होगा, बार बार कह रहे हैं, has told the poet that he has found a religious text, according to that God loves a person not for his or her physical qualities, he loves human for their inner qualities. तो प्यारे बच्चे ये होगा क्वेश्चन नंबर पांच का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया, ईश्वर किससे प्रेम करते हैं। अब बताओ भैया, सीधे बताओ, ईश्वर के आपके चेहरे से क्या लेना देना है? तू बताओ आपके साथ रहने आ रहे हैं क्या ईश्वर जो है कि आपके चेहरे सुंदर चेहरा है तो भैया उनको कोई काम वाम लगेगा, या फिर आपको देख करके निहार रहे हैं, निहार करके खुश हो रहे हैं, ऐसा तो कुछ है नहीं, क्योंकि भगवान ने आपको बनाया हुआ है और भगवान बनाया हुआ है, भगवान आपको निहारेंगे? बताओ, अगर हम कोनो चीज बनाए हैं तो उसको बार बार निहारेंगे? नहीं बन निहारेंगे ना। और उन्हें निहार के क्या पाएंगे? कुछ पाएंगे नहीं ना। लेकिन इंसान क्या होता है, निहार करके सोचता है कुछ मिल जाएगा, वो सोचता रहता है कुछ मिल जाएगा, भले ना मिले लेकिन सोचता तो रहता है कुछ मिल जाएगा। तो कुछ मिल जाने का जहां लालच आ जाएगा ना, वहां तो आप सुंदर चीज के प्रति आकर्षित होंगे ही। तो वही बात है ईश्वर, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ईश्वर जो है आपके इनर क्वालिटीज देखते हैं कि आपने कितने प-, जो है पुण्य, पुण्य के काम किए हुए हैं, आपने कितने अच्छे काम किए हैं उसको देखेंगे, आपका व्यवहार कैसा है उसको देखेंगे। तो इसलिए कहा जाता है ईश्वर से डरा करो, इंसान से ना डरा करो, इंसान तो शैतान का रूप है। तो प्यारे बच्चे आपका क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर सीधे से ठीक से क्या हो गया? The religious man told the poet that he has a found a religious text. According to that, God loves a person not for his her physical qualities. He loves human for their inner qualities. Question number पांच का उत्तर कंप्लीट हुआ। अब हम लोग बढ़ते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के साथ बढ़ते हैं। देखते हैं आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन कौन कौन से दिए हुए हैं। और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पे चलने से पहले नीचे दिख रहा होगा यूट्यूब DiamondAcademyClasses, भैया सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे जो नए आए होंगे, और Class-10 के सभी बच्चा लोग में शेयर कर देंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी चलते हैं प्यारे बच्चे आपका, जल्दी से चलते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन के साथ। अब यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन दिया हुआ है, तो जल्दी से हम लोग पहले लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन को देखते हैं। दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, जल्दी से हम लोग दोनों क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं और पहले पहले क्वेश्चन का उत्तर देखते हैं। दी-, अ, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, the poet in the, uh, poem means इस कविता में कवि, for Anne Gregory means Anne Gregory, Anne Gregory कविता में कवि जो है कन्वेज मींस दिखाता है that we should give importance to the inner beauty, हमें आंतरिक सुंदरता पर क्या देना चाहिए, हमें आंतरिक सुंदरता को महत्व देना चाहिए, and not the physical appearance, और जो है बाहरी वेशभूषा पर जो है हमें महत्व नहीं देना चाहिए। इलेबरेट मीन्स इसकी व्याख्या करिए, with reference to the poem means इस कविता के आधार पर जो है इसकी क्या करिए, व्याख्या करिए। मीन्स इस कविता में कवि बताता है कि हमें बाह्य सुंदरता के स्थान पे हमें आंतरिक सुंदरता को महत्व देना चाहिए, और इस कविता के संदर्भ में आपको इसे इलेबोरेट करना है, मीन्स व्याख्या करना है। तो भैया बात तो बिल्कुल सही कही हुई है कि हमें बाह्य सुंदरता पर ध्यान नहीं देना चाहिए, आंतरिक सुंदरता पर ध्यान देना चाहिए। बस इस कविता के आधार पर यही आपको सिद्ध करना है। हालांकि जो है ऐसा होता तो नहीं है, लेकिन सिद्ध करना पड़ेगा तो सिद्ध करते हैं। देखते हैं जो है कैसे बाह्य सुंदरता के स्थान पे जो है हमें आंतरिक सुंदरता का जो है महत्व देना चाहिए इस कविता के आधार पे। चलो देखते हैं, इसके उत्तर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन लिखे हुए हैं। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन लिखे हुए हैं, the poet in the poem for Anne Gregory conveys that we should give importance to the inner, inner beauty, हमें इनर ब्यूटी पर अत्यधिक महत्व देना चाहिए, and not the physical appearance में शारीरिक वेशभूषा पर महत्व नहीं देना चाहिए।
इलेबरेट मीन्स इसकी व्याख्या करिए with reference to the poem इस कविता के आधार पर इसकी व्याख्या करिए। यहाँ पर देखिए पहले क्वेश्चन को लिखे हुए हैं, उसके बाद देखिए आपका उत्तर लिखे हुए हैं। तो जल्दी से प्यारे बच्चे हम लोग इसके उत्तर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं इसके उत्तर में हमने क्या लिखा हुआ है, इसका उत्तर आपका होगा क्या। तो प्यारे बच्चे यहाँ पर समझने की कोशिश करिए, हमने बढ़िया ढंग से एलेबरेट किया हुआ है। यहाँ पर ध्यान से देखिए जो हमने क्या लिखे हुए हैं। इन दी कन्वर्सेशन, इस वार्तालाप में, that takes place between Anne Gregory, जो एन ग्रेगरी के बीच में हुई है, एंड अनदर स्पीकर और दूसरे वक्ता के बीच में हुई है। The poet has tried to show means कवि ने दिखाने की कोशिश किया that inner beauty is real beauty, means जो रियल, रियल ब्यूटी है मीन्स वास्तविक सुंदरता क्या होता है, आंतरिक सुंदरता वास्तविक सुंदरता होता है। वेयर है जबकि फिजिकल अपीयरेंस में शारीरिक जो है वेशभूषा इज चेंजेबल मीन्स होता है परिवर्तनशील होता है, एंड हेंस अनइम्पोर्टेंट और परिवर्तनशील होता है इसलिए यह महत्वपूर्ण नहीं होता है। मीन्स जाहिर सी बात है शारीरिक सुंदरता महत्वपूर्ण नहीं होता है क्योंकि वो समय के साथ क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा उसमें, तो इसलिए हमें ज्यादा शारीरिक सुंदरता पर ध्यानवान नहीं देना चाहते हैं, चाहिए। लेकिन लड़का लोग पहले वही जो है सुंदरता पे जाते हैं, शारीरिक सुंदरता पहले देखते हैं, देखेंगे कि लड़की का जो है चेहरा अच्छा है कि नहीं अच्छा है, गोर गोर है कि नहीं गोर गोर है, तो यही कुल देखते हैं, ठीक है। लेकिन ये कुल ध्यान नहीं देना चाहिए भैया। तो पोएट क्या कहते हैं, हमको आंतरिक सुंदरता देखना चाहिए, उसकी उसके कुल क्वालिटी वालिटी देखना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन लड़का लोग समझ नहीं पाते हैं। आगे है एन सेड एन कहती हैं that her hair hair colour can be changed, means उनके बालों का रंग परिवर्तित किया जा सकता है, इनटू ब्लैक मीन्स काले में, ब्राउन मीन्स भूरे में, और कैरोट मीन्स या गाजरी कलर में वह परिवर्तन किया जा सकता है। मीनिंग that इसका मतलब है external beauty is all superficial, में जो, जो है एक्सटर्नल ब्यूटी होती है, जो बाह्य सुंदरता होती है, इज ऑल सुपरफिशियल, वह परिवर्तनशील होता है, मीन्स ऊपरी होता है। And men should not have, and men should not have love for her that, और मनुष्य को उस, उससे प्रेम नहीं करना चाहिए। थ्रू एनीज व्यू, यानी के विचारों से, the poet has made clear means poet स्पष्ट करते हैं हिज प्रेफरेंस, अपनी जो है प्रेफरेंस मीन्स अपनी चॉइस को स्पष्ट करते हैं for internal beauty over physical appearance, means शारीरिक सुंदरता के स्थान पर इंटरनल ब्यूटी पर वह क्या करते हैं, तुलना में वे एक्सेप्ट करते हैं कि मीन्स इंटरनल, इंटरनल ब्यूटी जो आंतरिक सुंदरता है वह क्या है, बेहतर है। मीन्स प्रेफरेंस देते हैं कि आंतरिक सुंदरता क्या है, बेहतर है। तो प्यारे बच्चे ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर जो है पहले का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का सीधे से सटीक सा उत्तर हो गया। एकदम बेहतरीन उत्तर लिखाए हुए हैं, जितना जरूरत थी उतना उत्तर हमने लिखा हुआ है। फिर से एक बार देख लेना। In the conversation that takes place between Anne Gregory and another speaker, the poet has tried to show that inner beauty is real beauty, Whereas physical appearance is changeable and hence unimportant. Instead that her hair color can be changed into black, brown or carrot, meaning that external beauty is all superficial and men should not love for that. Through Annie's views, the poet has made clear his preference for internal beauty over physical appearance. तो प्यारे बच्चे ये हो गया सीधे सटीक सा पहले क्वेश्चन का उत्तर हो गया, जो आपका पहला क्वेश्चन पूछा हुआ था सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ेंगे दूसरे क्वेश्चन की तरफ, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। फिर हम लोग दूसरा और लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे बच्चे आपका क्वेश्चन नंबर दो दिए हुए हैं और ये लास्ट क्वेश्चन है, तो जल्दी से क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। यहाँ पर दिए हुए हैं how right or wrong means कैसे सही है या गलत है। इज इट टू जज मीन्स किसी के, जो है जज करना मीन्स किसी को न्यायित करना, someone on the basis of his or her physical appearance means उसके शारीरिक वेशभूषा के आधार पर, मीन्स किसी व्यक्ति को उसके बाह्य दिखावे अर्थात शारीरिक वेशभूषा के आधार पर जो है न्यायित करना कि कैसे सही है और गलत है। मीन्स क्या आप किसी के बाह्य भूषा वेशभूषा के आधार पर जज कर सकते हो कि नहीं जज कर सकते हो कि यह व्यक्ति सही है या नहीं सही है। आप जो भी अगर बाह्य जो है वेशभूषा अगर सपोज that करिया, करिया इंसान है तो कहा करियर इंसान को सीधे घोषित कर दोगे कि वह एकदम बेकार है? अगर उसके अंदर क्वालिटी है तो क्वालिटी है तो आप जो है क्वालिटी को नहीं देखेंगे। यही पूछ रहे हैं क्वेश्चन नंबर दो में पूछ रहे हैं how right or wrong means कैसे यह सही है गलत है। इज टू जज समवन मीन्स किसी को जो है जज करना on the basis of her physical appearance means उसके शारीरिक वेशभूषा के आधार पर, किसी को शारीरिक वेशभूषा के आधार पर जज करना कितना सही है कितना गलत है, यही पूछे हुए हैं क्वेश्चन नंबर दो में। आपको यही लिखने हैं, इस बात को सिद्ध करने हैं। तो भैया चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर क्या होगा। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है और आज की क्लास का भी अंतिम क्वेश्चन है। और इसके बाद इस चैप्टर में मीन्स इस पोएम में केवल आपका बचेगा लैंग्वेज स्टडी, जो नीचे आपको दिख रहा होगा एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसकी क्लास आपको कल सुबह मिल जाएगी। तो कल सुबह मीन्स ये जो है आपका पोएम पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो जल्दी से चलते हैं प्यारे क्वेश्चन नंबर दो के उत्तर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए प्यारे आपका क्वेश्चन नंबर दो लिखा गया, लिखे हुए हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो के एकदम ध्यान से समझिए, how right or wrong is it to जज someone on the basis of his or her physical appearance, जो हमने वहां पर बताई वही क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हुए हैं। उम्मीद करते हैं आपको अर्थ उसका समझ में आ गया होगा कैसे जज क्या सही है गलत है। तो प्यारे बच्चे इसका उत्तर देखिए हमने क्या लिखे हुए हैं। फिजिकल अपीयरेंस मीन्स जो है जो शारीरिक वेशभूषा होता है, never give true account of a person means कभी भी सही लेखा आंकड़ा लेखा जोखा नहीं देता है ऑफ अ पर्सन मीन्स एक व्यक्ति का, एक व्यक्ति का कभी भी सही लेखा जोखा नहीं देता है। As it can be changed, जैसा कि यह परिवर्तित हो सकता है, with the help of clothing means कपड़े की मदद से, मेकअप मीन्स जो थोबड़वा पे चपकाते हैं विभिन्न प्रकार के क्रीम पाउडर जो लगाते हैं वो मेकअप लगा करके परिवर्तित किया जा सकता है, एंड अदर सच थिंग्स और अन्य ऐसी चीजों से उन्हें क्या किया जा सकता है, परिवर्तित किया जा सकता है। किसको? फिजिकल अपीयरेंस को मीन्स बाहरी वेशभूषा को क्या किया जा सकता है, परिवर्तित किया जा सकता है।
आगे देखते हैं, a person must be judged means एक व्यक्ति को जज करना चाहिए on the basis of his behaviour, उसके व्यवहार के आधार पर, that shows the true characteristics of his personality, जो उसके व्यक्तित्व का, पर्सनालिटी मीन्स होता है व्यक्तित्व, जो उसके व्यक्तित्व का सही कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाता है, मीन्स सही जो है सुंदरता को दिखाता है। दिस इज एक्सप्लेन्ड बाई, यह व्याख्या किया गया है बाई एन मीन्स एन के द्वारा, इन हर रिप्लाई मीन्स अपने उत्तर में, to the first speaker means पहले स्पीकर के उत्तर में यह जो है एन के द्वारा व्याख्या किया गया है। दैट हर ब्यूटीफुल हेयर, कि उनका सुंदर बाल, hair colour with attracts men is changeable, means जो उनके सुंदर बालों के कलर हैं वह जो है चेंजेबल है, मीन्स उसे परिवर्तित किया जा सकता है। हेंस इसलिए man should not fall in love with her, इसलिए मनुष्य को उसे उसके प्रेम के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, based on her hair colour means उसके बालों के कलर के आधार पर, उसके बालों के कलर के आधार पर इसलिए व्यक्तियों को उसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए, मतलब उसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। अगर चक्कर में पड़ रहे हो तो आंतरिक सुंदरता देख के पढ़ो, किसी का बाहर सुंदरता देख के ना पढ़ो कि नहीं देखने में सुंदर लग रही तो सही सही सुंदर ही होगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। कभी कभी ऐसा भी निकल जाता है कि देखने में तो एकदम जो है कटरीना कैफ और जो है ऐश्वर्या राय बच्चन लगेंगी, लेकिन जब अंदर से देखेंगे ना तो एकदम कांकड़ टाइप के होंगे। तो भैया ऐसा लोग से बचने के लिए तो पहले व्यवहार देखना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो व्यवहार देखोगे आज के बाद ना, आज के बाद अभी आप लोग को इक्वल करना ही नहीं है, जब ब्याह शादी होगा तब देखना, अभी देखोगे तो पिटबो करेंगे, ठीक है। तो प्यारे बच्चे ये हो गया क्वेश्चन नंबर दो का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। फिर से एक बार देखना, बेहतर ढंग से देखना, जो है हम एक बार क्वेश्चन नंबर का फिर से उत्तर बता देते हैं। दो का, physical appearance never give the true account of a person as it can be changed with the help of clothing, makeup and other such things. A person must be judged on the basis of his behavior that shows the true characteristics of his personality. This is explained by Anne in her reply to the first speaker that her beautiful hair color which attracts men is changeable, hence men should not fall in love with her based on hair color. तो प्यारे बच्चे ये हो गया क्वेश्चन नंबर जो है दो का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया, और यहीं पर आपका कंप्लीट होता है आपका शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन यहीं पर कंप्लीट होता है। प्यारे बच्चे हमने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन करा दिए, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन करा दिए। इस पोएम का अब बचा है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मींस इसके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जिसे कल सुबह वाली क्लास में आपको मिल जाएगा। उसके बाद ये पोएम पूरी तरह से आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो प्यारे बच्चे आज की क्लास फिर यहीं पर कंप्लीट करेंगे। हाँ, यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे नीचे SurajYadavJaunpur करके लिखा गया है, उसी तरह से यूट्यूब पे सर्च करेंगे मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। तो प्यारे बच्चे आज की क्लास यहीं कंप्लीट करते हैं, मिलते हैं कल सुबह वाली क्लास में। और हाँ, क्लास खत्म करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, और ये प्यारे बच्चों आपकी जिम्मेदारी है Class-10 के हर एक बच्चे तक वीडियो को पहुंचाना, प्यारे बच्चे ये आपकी जिम्मेदारी है।
आपका जो धीरे धीरे आपका फर्स्ट पेपर पूरी तरह से कंप्लीट कर दिए हुए हैं और सारी क्लासें आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। जितनी क्लासें हुई हैं एक भी पोर्शन नहीं छोड़े हुए हैं, सब कुछ कराए हुए हैं प्यारे बच्चे। तो इसलिए जो है सभी बच्चों में शेयर करेंगे और खास करके ग्रामीण क्षेत्र के उन बच्चों तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करेंगे जो बच्चे स्कूल कोचिंग नहीं जा पाते हैं, जिन बच्चों की इसकी अत्यधिक आवश्यकता है, उन बच्चों तक प्यारे बच्चे वीडियो को अवश्य पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है और ये आपसे उम्मीद करते हैं। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की क्लास समाप्त करते हैं। मिलते हैं कल सुबह वाली क्लास में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखना, अपने परिवार का ध्यान।